हेलो फ्रेंड्स आज वें आपको प्राइवेट आए ये 2009 की कोरियन मिस्ट्री थ्रिलर मुवी एक्स्पेंड करने वाला हूँ जिस तरीके से शार्लोक होम्स में शार्लोक होम्स और डॉक्टर वाटसन इन दोनों के रिलेशन्शिप दिखाई गई है उसी तरह के से इस मुवी के क्यारेक्टर में भी इन्होंने डेवलप करनी कोशिश की है और अच्छे परसंटेज में ये सफल भी हो जाते है ये मुवी अलग-अलग टन्स से भरी हुई है तो चली इसे एक्स्पेंड करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि एक आत्मी जंगल से चल रहा है उसके साथ एक डेट बॉड़ी है इसे वो लेकर जा रहा होता है इसके बाद जिन हो जो हमारा मेन क्यारेक्टर है ये हम देखते है जिन हो एक प्राइवेट डिरिक्टी होता है एक वाइफ चीट कर रही थी तो जिन हो ने उस हजबन को वो जहाँ चीट कर रही थी वहाँ पर लाकर छोड़ा था जब चीटिंग करती होए वाइफ को उसने पकड़ लिया तो इसकी फोटो जिन हो ने ली ली newspaper editor इसे पेसे देता है और पूछता है कि तुम क्यू वाहा जाना चाहते हो कि वो हमें बहुत सारे पेसे कमाना चाहते हो ये जोग कर देता है कि वो आ बहुत सारी wives चीट करती होंगी अब जिन हू सिटी में हाता है इसे actual में directive work भी करना होता है इसलिए अपने pamphlet city में लगा देता है इसके बाद next scene में हमें दिखाया जाता है कि एक operation चल रहा है यहाँ पर एक बड़े doctor होते हैं जो Japanese होते हैं इनके हाथ के नीचे हमारा और एक main character जिसका नाम Jang होता है यह काम करता है इस operation में Jang थोड़ा भी डरा नहीं था और सही से उसने doctor को help की थी तो जब यह operation खतम हो जाता है तो doctor Jang से कहते हैं कि तुम्हें और भी practice करनी चाहिए जैंक generally animals पर practice करता है तो doctor से कहते हैं कि अब तुम्हें humans पर practice करनी चाहिए doctor ने अभी-भी operation किया है पर इसके बदले में उसे एक भेज दी गई है यह जो हमारी story का time period है यह 19th century का starting का period है इसी वचे से यहां में दिखता है कि doctor को as a payment वो भेज दे दे थे doctor इसमें frustrated होता है क्योंकि जापान में लोग ऐसा नहीं करते थे इसके बाद हमें एक crime scene दिखता है जल्दी से उसके नीचे काम करने वालों को यह पोशने के लिए बोलता है यह कहता है कि यह master के son का room था किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए master आकर यह देखता है और इसे बहुत ही सद्मा लगता है master का बेटा ही गायब हो गया है तो बहुत इचिड गयाता है वो जल्दी से जल्दी young को ढूणने के लिए बोलता है young भी कहता है यह अगर आपका बेटा नहीं होता तो मुझे जॉब कभी भी नहीं लगती यह master कहता है कि अगर तुमने सही से मेरे बेटे को ढूण दिया तो तुमारा नाम हम हिस्ट्री में अमर कर देंगे अब नेकसिन में young suspects की list निकालता है वो अपने कलिक के साथ यह list देखता है और उनके नाम से ही logic बनाने की कोशिश करता है एक के नाम में tiger होता है तो इसने ही यह काम किया होगा इसलिए उसको ही वो suspect बना देते है मास्टर को बहुत ही बुरा लग रहा होता है उपने friend से कहता है कि अभी अभी तो मेरा बेटा पढ़कर आया था उसका कोन enemy हो सकता है दिन वो पूरे empire को rule कर सकता है यहाँ पर हम देखते हैं कि जाएंग मोजूद है साफ सपय का काम वो यहाँ करता है और काम करते करते ही वो master के sun की photo देखता है इसे shock लगता है और वो बहुत ही डर जाता है रात में सड़क से जब यह जा रहा होता है तो लोग बात कर रहे होते हैं कि master के sun को अगर कुछ हो गया तो यह बहुत ही बुरा होगा जिसने यह किया होगा उसे बहुत ही तटपाया जाएगा master ने उसके sun को ढून कर जो देगा इसके लिए बहुत सारा इनाम रखा हुआ होता है सुबह हम देखते हैं इस जाएंग जिन हो के पास आता है उसे आकर कहता है कि मुझे एक आदमी को ढूणना है जब ये पैसे वगरा डिसकस कर लेते है तब जैंग उसे कहता है कि वो एक मर्डरर है मर्डरर का नाम सुन कर जिन हो पीछे हट जाता है वो पुलिस के कामा में जादा इंटरफेर ने करना जाता उसके लाइफ को भी खत्रा हो सकता है तो इसके लिए वो केस लेने वाला नहीं जैंग कहता है कि प्लीज एक बार मेरी बात तो सुन लो जैंग को उसने बाहर निकाल दिया होता है जैंग उसे पाच वोन देता है वो कहता है कि मेरी सिर्फ बात सुनने के लिए यह है जाएंग फिर जिन्हो को एक जगा पर लेकर आता है जाएंग उसे एक dead body दिखाता है यह master के बेटी ही dead body होती है जिन्हो जब यह देखता है तो डर जाता है जाएंग केता है कि अब मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा मैंने यह कभी देखा ही नहीं इसा आप मैं pretend करूँगा मुझे पता है कि मैं किसी को भी नहीं बताऊँगा पर यह case जिन्हो को नहीं लेना होता जाएंग जिन्हो को कहता है कि मुझे body मिली थी मैंने नहीं किया है और इस काम के लिए उसे 500 one देना चाता है जिन्हो को अमेरिका जाने के लिए जो टिकेट लगने वाला है इसकी प्राइस ही 500 one है 500 one सुनकर जिन्हो रूख जाता है जिन्हो कहता है कि तुमारे पास body है तुम जाकर directly देखकर आ सकते हो जाएंग केता है कि मैंने इसके लिवर वेगरा सब कुछ निकाल लिया है हमने देखा था कि डॉक्टर ने जाएंग को कहा था कि real humans पर इसे practice करने चाहिए तो यही जाएंग कर रहा था और इसी वचे से उसने लिवर वेगरा सब कुछ body से निकाल लिया था अमने movie के फस में देखा है कि एक आत्मी जंगल से body लेकर जाएंग ही था गुमते फिर ते इसने एक body देखी और इस पर experiment करना चाहिए ऐसा उसे लगा इसलिए body यह घर पर लेकर आया अब जिन्हों पैसों के लिए एक case लेने के लिए ready हो जाता है जिन्हों फिर उसे जहाँ पर body मिली थी वहाँ लेकर आता है यह जगा फॉरेस्ट में होती है और body वहाँ पड़ी हुई थी जिन्हों आसपास देखता है तो कार्ट के निशान उसे दिखते है जिन्हों को लगता है कि अगर इस कार्ट को उसने पहचान लिया तो किलर के पास हो पहुच आएगा पर जैंग ने ही एक कार्ट लाया था जैंग को फिर से मजाग करकर पूछता है क्या तुम शोर हो कि तुमने नहीं किया इसके बाद हम देखते हैं कि दूनों market में आ जाते हैं जैंग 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 को कहता है क्या तुम्हें अजीब नहीं लगता कि फॉरेस्ट के मिडल में जहां किसी को भी बाड़ी मिल जाए यहां बाड़ी रखी गई थी मर्डर ने कुछ भी effort नहीं लिये थे जिन्हों कहता है कि इसके पीछे दो reason हो सकते है पहला यह बहुत idiot है और दूसरा कि वो च्छाता था कि यह बाड़ी किसी ना किसी को तुमिल जाए जिन्हों जैंग से कहता है कि मुझे लगता है कि मेरा पीछा कोई कर रहा है इस आदमी को spot करता है और इसके पीछे-पीछे भागने लग जाता है जिन्हों एक जगा पर ठकरा जाता है और यह आदमी आगे चला जाता है जैंग को लगता है कि यही killer हो सकता है इसके बाद हम देखते है कि जिन्हों एक लड़की के पास आता है इस लड़गी का नाम होता है सुन यह हमारे और एक मेन कारेक्टर है यह एक फैक्टरी जीसी जगा पर काम करती है पर वहाँ वो बहुत सारे एक्सप्रिमेंट करती है एक्च्वल में इसे सैंटिस बनना होता है इसलिए हमेशा वह experiment करती रहती है जिन्हों को उसने एक दुर्बिन दी थी पर अब और टूट चुकी है इसलिए जिन्हों उसके बाद यह बात करते-करते चलने लग जाते है जिन्हों केता है मेरे पास एक बहुत ऑच्छी case आई है अगर उसने स्वाल कर दी तो उसे अमेरिका जाने के लिए पैसे मिल जाएंगे सुन को भी ये सुनकर अच्छा लगता है कि तुम भी बहुत स्मार्ट हो अगर तुम भी अमेरिका गई तो वहाँ बहुत साही चीजे तुम सिख सकती हो तो पुछती है क्या तुम मुझे पूछ रहे हो कि मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्हों केता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं बोल रहा सुन के दिये मैं इसाब एक्स्प्रिमेंट्स वगिरा करती हूँ ये करकर मैं आल्रेडी बहुत सारी रिस्क ले रही हूँ सुन टेलिस्कोप और इस तरह की अलग अलग चीज़े बना दिये 1900 का जो वक्त था इतना प्रोग्रेसिव नहीं था औरते ये सब कर सके एक्सिप्टेड नहीं था इसलिए सुन के दिये कि मैं करकर अल्रेडी रिस्क ले रही हूँ इसके बाद हम देखते हैं कि जिन्हों मास्टर के घर में आ जाता है जहाँ पर मास्टर के सन को उठवाय गया था तो एज़ पुलिस ओफिसर वो ढोंग करकर वहाँ आ जाता है पुरे मर्डर सिन को देखता है यहाँ पर उसे ड्रग्स मिलते है यह सब चानबिन कहा रहाता है तब एक पुलिस ओफिसर उसे ढोंड लेता है इसके बाद उसे यंग के पास लेकर जाया जाता है यंग उसे मारता है और कहता है और कहता है कि अब यह केस खतम हो चुका है इसने जो रियल किलर है उसे पकड़ लिया है यंग ने किसी को भी उठा लिया है और उसे वो confession लेने के लिए जबर्दस्ति कर रहा है जिन्हो कहता है कि अगर ये killer है तो उसने body कहा रखी है यंग ने सिर्फ suspect के नाम से उसे पकड़ लिया था ये logic जब जिन्हो सुनता है तो इस पर वो हसने लग जाता है जिन्हो को फिर छोट दिया जाता है वो directly जैंग के पास आता है जिन्हो ने murder scene से जो drugs लाए थे वो जैंग को दे देता है क्योंकि उसे पता नहीं है कि ये drugs है जैंग अब इसका study करने लग जाता है और उसे पता चल जाता है ये drugs है जहाँ पर ये drugs sale किये जाते है वहाँ फिर जिन्हो और जैंग पहुच जाते है यहाँ अंदर सब नशेडी पड़े हुए होते है यही से ही master के सन्ने drugs लियोंगे तो इसकी inquiry वो करने लग जाते है थोड़ी दिर में इस जगह का boss आ जाता है और जैंग को पहचान लेता है उसे पता है कि डॉक्टर के नीचे काम करता है और यह कभी भी drugs नहीं करता अब इस गुंडा सब आत्मे को लेकर उसे मारने लग जाता है जैंग और जिन्हो भी रेजिस्ट करते और बहुत सारे लोगों को मारते भॉस को पकड़ लेते और उसे लटा लटका दे ​ उसे पूचते है कि तुमने लास्ट पार का master के सन को देखा था पहले भोलने रहा हुता पर उसे बहुत डर आते है तो बोलने लग जाता है यह कहता है कि लास्ट टाइम मैंने जब उसे देखा था कि वो ड्रक्स लेने के लिए आया था उस दिन उसके घर के डारेक्शन में वो नहीं गया डॉंगी निनम नाम की एक जगा थी यहाँ पर वो गया था जब जिन हो और जाएंग यहाँ पहुँच जाते है तो उन्हें पदा चल जाता है कि यहाँ पर एक सरकस थी यह सरकस अब जड़ा आगे चली कही है नेकसिन में हम देखते है कि रात में कमिशनर के घर पर एक आदमी आता है इस आदमी को कमिशनर जानते है तो अंदर आने देते है पर यादमी कमिशनर का खोन कर देता है फिर से जंगल में जहाँ जायंग को मास्टर के सन की बॉड़ी मिली थी उसी जगा पर पुलिस को मिल जाती है अब कमिशनर की डेट बॉड़ी मिल चुकी है तो मास्टर और भी चिट गए होते है मास्टर यंग को धमकी देते हैं कि अगर उसने उसके सन को नहीं जल्दी से डोन कर दिया तो उसे वो फायर कर देंगे के बाद हम देखते हैं कि यंग एक आदमी के पास आया हुआ है इसका नाम होता है इकवांग यंग इकवांग से बुझता है कि मैंने तुमें ही इन दोनों को इंट्रोडूस कर रहा था यानि कि कमिशनर और मास्टर का बेटा और अब ये दोनों डेड़ है इकवांग पर ये शक ले रहा होता है इकवांग केता है कि यो दोनों बड़े आदमी थे इनके बहुत सारे एनिमीज हो सकते हैं हमने मुवी में देखा है जिसको कमिशनर ने मारा था ये ही इकवांग है अब पुलिस को कमिशनर की बॉड़ी मिल चुकी है तो उसकी आटपसी करने के रिए डॉक्टर को बुलव करता है कि जिस नाइव में दोना तरफ से धार होती है इसे नाइव से मर्डर किया गया था ये रात में जाकर जिन्हों को ये सब बाते बता देता है जिन्हों भी इन्वेस्टिकेशन करी रहा था तो उसे नाइव के बारे में पता चल गया था कमिशनर के मुव में जो करती है फिर उसे पदा चलता है कि इस कपड़े पर फ्लावर बना हुआ था इसे फ्लावर के कपड़े सरकस में ही लोग पहनते हैं कमिशनर का बेटा मर्डर होने से पहले सरकस में ही गया था तो अब यह दो एविड़नस ने मिल चुकी है तो सरकस में कुछ ना कुछ तो चाकू चलाता है, इकवान कहता है कि ओडियंस में से अगर कोई आ जाए तो सर्चूज में ये गेम खेलती होए डरेगा तो ये बहुत ही मज़ा आएगा, जिन हो जल्दी से उट जाता है और इसके लिए रेडी हो जाता है, इकवान थोड़ी दर तक आखों में पट्टी बान लेता है, उसके बाद चाकू चलाने लग जाता है, ये देखकर जिन हो बहुत डरा हुआ होता है, पर सक्सेस्पूल ये गेम कंप्रीट हो जाता है, जब जिन हो ने इस गेम के लिए वालेंडेर किया था, तो उसी वक्त उसने नाइफ वहाँ से चुरा ली थी, ये नाइफ लड़की यहासे भाग रही थी, इसवज़े से उसे कहता है, कि मैंने तुमें बैक किया है, मैं तुम्हारे साथ जो चाहे हो कर सकता हूँ, इस लड़की की एक छोटी भेहन भी थी, उसे पकड़ कर ले आये है, इस चोटी लड़की की भी उससीन जराने वाला था, पर बढ लगाड़ा इवेंट चल रहा है जहाँ गवर्नर पुलिस ओफिसर यह सब आने वाले है यहाँ किसी को भी अलाउड नहीं है तो जिन्हों को वह कहता है कि वहाँ जाकर चुक्के से तुम कुछ images लेकर आओ, यहाँ क्या चलता है यह किसी को भी पता नहीं है इन्हें हम कुछ expose कर सकते है यह news paper वाला कहता है कि यह काम dangerous हो सकता है, जिन्हों pretend करता है कि उसे भी dangerous लग रहा है पर actual में उसे भी जाना होता है क्योंकि अब वो case की investigation करने के लिए circus के बारे में और भी कुछ चानना चाता है circus के यहाँ जाकर circus वालों से वो कहते है कि तो भी free की publicity मिल जाएगी इसलिए वो circus वाले भी इन्हें फोटो लेने के लिए help कर देते हैं जिन्हों अलग अरक 10 में घुसता है और वहाँ नाइप्स खोजने लग जाता है यहाँ उसे killer कोन है इसका कुछ न कुछ तो evidence मिल सकता है पर इसे एक आदमी ढून लेता है और बहार निकाल देता है यह यहाँ से जार आता है पर दोनों छोटे लड़किया इसे रोक लीती है गयती है कि प्लीज हमारा भी फोटो ले लो जिन्हों पहले मना करता है पर यह बहुती sweetly उससे request करती है तो जिन्हों भी मान जाता है जिन्हों सुन को उसकी case के बारे में सब कुछ चीज़े बताता है तो सुन को सब कुछ मालूम है तो वो भी थोड़ी सी investigation करती है सुन पता करती है कि जो इकवां है यह अलग-अलग behave करता है एक बार वो कुछ करेगा तो दूसरे बार कुछ अलगी चीज़े करता है कुलिस पर यानि की यंग पर अप्रेशर बढ़ने लग चुका है तो एक आदमी को जो बहुती गरीब होता है confession करने के लिए मना लेता है यह एक fake body भी रखवा आते है यह आदमी सिर्फ पैसो के लिए admit करता है कि उसने ही master के son को मारा है जब इस murder को देखने के लिए जिन हो और जैंग जाते है तो जैंग कहता है कि मैं तो इसे पहचानता हूँ यह वही आदमी था जिस पर operation हुआ था यह बहुती गरीब है इसी वज़े से इसने confession किया होगा यह वो जिन हो को बताता है जिन हो अब यंग के पास जाता है उससे कहता है कि मुझे मालुम है कि यह रियल किलर नहीं है मैं सब जाकर यह मास्टर को बता सकता हूँ यंग केता है कि प्लीज ऐसा मत करो यंग पुछता है कि तुम्हे क्या चाहिए जिन हो केता है कि मुझे सिफ तीन दिन दो तीन दिन मैं सही मर्डर में ढोन निकालूँगा तब तक इस आदमी को कुछ भी होना नहीं चाहिए अब रात में इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जिन हो सरगस के आसपास घूम रहा होता है तब इकवांग उसे ढून लेता है इस पर वो चाको लगाता है कहता है कि तुम्हे हाँ कर क्या रहे थे यह जिन हो को धम की देता है कि अगर वो आसपास फिर से दिखा तो उसे मार डालेगा जिन हो कहता है कि मुझे मालूम है कि तुम ही मर्डरर हो इकवांग यह सुनका सप्राइस हो जाता है जैसे उसने कुछ किया ही नहीं है जैसा हो प्रिटेंड करता है अब इन दोन में फाइट हो जाती है पर इकवांग का ट्विन ब्रदर वहा जाता है यह दोनों मिलकर जिन हो को बान देते है इसके बाद यह सरकस का शो करते है इकवांग का जुड़वा ब्रदर अब जिन हो से मिलने के लिए आता है जिन्हों कहता है कि तुमने ही murder किये है ये जुड़ा brother कहता है कि तुम police नहीं हो हम दोनों को अक्यला छोड़ दो जिन्हों अभी भी बंदा हुआ है और उसे वक्त सरकस का show चल रहा होता है हमने जो दो लड़किया देखी थी वो सरकस में काम करती है और show करते वक्त उपर से चलांग लगा देती है ये बहुत ही इंजोड हो जाती है जैंग भी जिन्हों को ढूनते ढूनते यहां आही चुका होता है और जिन्हों को छुड़वा लेता है यह आसे जा रहे होते है पर लड़की इंजोर है तो जैंग इसे देखने लग जाता है इकवांग भी इस लड़की के पास आयो होता है उसे बहुत ही बुरा लगता है यह अपने ब्रदर पर घुसा हो जाता है उसे मारने लग जाता है उपने ब्रदर को कहता है यह तुम्हारी वज़े से यह सब हुआ है जिन्हों टेंट के अंदर होता है और यह दोनों ब्रदर बाहर जगट रहते है जिन्हों को आवाज आती है और वो बाहर आता है पर वहाँ उसे एक ब्रदर की डेड़ बॉडी मिलती है अब इड़ बॉड़ी किस ब्रदर की है ये किसी को भी पता नहीं है यहाँ पर पुलिस को बुलो आजाता है यंग इकवांग का फ्रेंडी है तो यंग कहता है कि किसे ना किसे तरीके से मैं जल्दी से एक केस निप्टा लूँगा कोई भी वरी करने को तुम्हें जरूरत नहीं है जिन्हों के पास यंग आता है और कहता है कि क्या तुम्हें रियल किलर मिला है जिन्हों यंग को कुछ भी नहीं बताता जिन्हों को पता है कि जो ब्रदर जिन्दा है यही किलर है पर वो बताने नहीं वाला जो छोटी लड़की उपर से गिरी थी इसको Джain help कर सकता है यह जल्दी से उसे होस्पिटर में लेकर आता है वो डॉक्टर को सरजरी करने के लिए बोलता है पर डॉक्टर मानने रहा होता है जैंग डॉक्टर नुप कर बहुत ही जीड जाता है वो कहता है कि क्या तुम सिर्फ पैसु के लिए नहीं कर रहे है डॉक्टर भी जेट जाते है और वहाँ से चले जाते है जाएंग अब खुद ही ऑपरेशन कर डालता है रात में जिन हो सुन से मिलने के लिए आता है जिन हो अब जरा परिशानी में है सुन यह पहचान जाती है सुनके दिये तुमें जो भी लगता है जो तुमें करना चाहिए यह तुम कर डालो वो कहती है कि जब तुम पुलिस में थे तुम जिस तरह से फियरलेस थे उसी तरीके से फिर से तुम यह काम करो यहाँ इनकी बात्चीत से हमें पता चलता है कि एक दूसरे से पहले प्यार करते थे पर अब इनमें ब्रेक अब हो चुका है इसके बाद हम देखते है जिन हो यंग के पास जाता है और इसके साथ मिलकर एक प्लान बनाता है जिन हो फिर सरकस में पोचता है आसपास कही भी इकवांग नहीं होता पर उसका एक आदमी जो उसे पर वो ट्रस्ट करता है वो वहा होता है जिन हो फिर उसे बहुत मारता है और इकवांग का पता निकालता है निउस्पेवर वाले ने जिन्हों को कहा था कि कमीशनर बहुत सारे बड़े बड़े लोग ये सब इकवांग के पास जाते हैं ये क्यों जाते हैं इसका रिजन अब उसे पता चल जाता है इन सब लोगों का कलब था जिसमें कमीशनर, गवर्नर, मास्टर का बेटा ये सब शामिल थे इकवांग इन सब लोगों को लड़किया सप्लाई करता था ये सब मिलकर इन लड़कियों का शोशन कर दे थे सरकस में काम करने वाली लड़किया हमने देखी है कि वो भागनी कोशिश कर रही थी यही रिजन था कि वो भागना चाहती थी इकवांग के आदमी से जिन हो पता निकाल लेता है इकवांग अब कहा होगा वो इस बार गवर्नर के पास आया हुआ है एकवांग और उसका जो ब्रदर है इनमें से एक लड़किया सप्लाई करता था दूसरे ब्रदर को जब पता चल गया कि उसका ही ब्रदर लड़किया सप्लाई करता था ति वो बहुत ही चिड़ गया गुसे में आका रिवेंज लेने के लिए सब को मारने लग गया जब एक दूसरे को इन्होंने गुज़ine करने वाला था पर अभी भी जो मांडर कर रहा है वो सुनदा है इस बार वो कवर्नर को मारने के लिए गया है जिन्हों यह सब यंग को बता देता है और यंग अब उस जगा पर पहुच जाता है कमिशनर को मारने से पहले ही इकवांग को रोक लेता है इकवांग को अरेस करना चाता है पर इकवांग यंग को मार डालता है यहाँ पर गन लेकर जिन हो भी पहुच जाता है इकवांग जल्दी से छुप जाता है और सब लाइट्स बन कर देता है अब इन दोर में बहुत fight होती है fight में ही एक दिवार से जीन हो टकरा जाता है इस दिवार से उसे बहुत सारे drugs मिलते है यानि कि लड़कियों के साथ-साथ drugs भी supply किये जाते थे यही drugs लेने के लिए master का बेटा सरकस में आया था लास में जिन हो गोली चला कर इकवां को मार डालता है case अब solo चुका है तो जिन हो को इस case के लिए पैसे मिल जाते है वो अमेरिका जाना चाहता था पर सुन को अमेरिका भेज देता है सुन एक scientist है और वो अमेरिका जाकर अच्छा अविश्कार कोरिया में ला सकती है इसलिए वो वहाँ उसे भेज देता है सुन उसे कहे रहे हुती है कि वो भी उसके साथ चल सकता है पर जिन हो कहता है कि मैं अब उन दोनों लड़कियों का ख्याल रखने वाला हूँ मुवे के लास में हम देखते है जिन हो और जाएंग के पास कुछ आदमी आते है इन दोनों को एक बड़े से आदमी के पास वो लेकर आते ये आदमी उनसे कहता है कि मेरा एक लेटर गुम हो गया है ये नेदर लैंड में है Jinho और Jang एक अच्छी टीम बना थे तो इन दोनों को ये लेटर डोढने का काम दे देता है जब ये आदमी चला जाता है तो Jinho को पता लग जाता है कि ये आदमी और कोई नहीं था तो ये हमारे किंग ही थे जिन हो और जाएंग दोनों बहुत ही खोश हो जाते हैं क्योंकि इन्हें बहुत सारे बैसे भी मिलने वाले हैं अब यह दोनों as a team में केस सौल करने के लिए लग जाते हैं यही movie end हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आतर है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification icon दबाना में मत भूलिए हम भी इसे मिलेंगे और एक ने movie के साथ तबते के लिए थांक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखिये